दोस्तों नमस्ते, आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं एक खास और छोटी सी प्रॉब्लम के बारे में जिसका नाम है eructation, belching, burping या डकारे आना। दोस्तों ये एक नॉर्मल सी फिनोमिना है बॉडी का। जब अपन खाना खाते हैं, खाना निगलते हैं, आमाशय तक जाता है, उसके साथ में कुछ गैसेज उसके इन्वॉल्व होके आमाशय तक पहुंच जाती है। वो आमाशय के अंदर पहुंचने के बाद वापस अगर आपकी भोजन नली के द्वारा मुंह तक आके बाहर निकलती है तो उसको बोलते हैं डकारें। ये एक बॉडी का नॉर्मल सा रिस्पॉन्स होता है, लेकिन कुछ कंडीशन के अंदर ये डकारें ज़्यादा आने लग जाती है, वो आपको परेशानी देने लग जाती है, आपका बैठना, आपका वर्क अगर आपका डिस्टर्ब रहने लग जाता है तो ये समस्या के अंदर काउंट होने लग जाती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि कुछ केसेस ऐसे होते हैं जिनके अंदर बहुत ज़्यादा डकारें, बार बार डकारें आती हैं, अलग अलग तरीके की डकारें आती हैं, खाना खाते हैं उसकी डकारें आती हैं, कड़वी डकारें, खट्टी डकारें, यानी मुंह का टेस्ट भी आपका बार बार चेंज रहने लग जाती है। कुछ केसेज ऐसे होते हैं जिनके अंदर इवन वो पानी पीते हैं उसकी भी डकारें आने लग जाती है। डकारें इतनी तेज़ आती हैं दूर दूर तक सुनने लग जाती हैं, आस पड़ोस के जो लोग होते हैं वो भी परेशान होने लग जाते हैं, यानी आपके जो वर्क होता है उसके ऊपर इफेक्ट आने लग जाता है, आप खुद परेशान रहने लग जाते हैं, आपको शर्मिंदगी महसूस होने लग जाती है। इतनी सारी डकारें आती हैं कि पूरे दिन आप डकारों से परेशान रहते हैं। तो ये जो कंडीशंस होती है उसके बारे में बात करेंगे कि दोस्तों क्या क्या नॉर्मल कंडीशंस होती है जिसके अंदर नॉर्मल डकारें आती हैं और क्या क्या ऐसी मेडिकल कंडीशंस होती है जिसके अंदर कुछ डिजीज कंडीशन की वजह से भी आपको डकारें आती है। नॉर्मल जो डकारें आती हैं दोस्तों, जो लोग खाना जल्दबाजी में खाते हैं, फटाफट खाने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल कंसंट्रेट होकर खाना नहीं खाते हैं, उनके अंदर, या जो बातें करते हुए खाना खाते हैं या बार बार जो पानी पीते हैं साथ में, उनके अंदर, साथ में जो लोग स्ट्रो से ड्रिंक करते हैं, पीते हैं या कुछ कैंडी चूसते रहते हैं, उनके अंदर गैस ज़्यादा फॉर्मेशन के चांसेस रहते हैं। या जो लोग anxiety में रहते हैं, दिमाग में स्ट्रेस पाले हुए रहते हैं, उनके अंदर भी ये चीज़ें क्रिएट हो सकती है। या आप खाना एक साथ में बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, ऐसी कंडीशन के अंदर भी आपको डकारें आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। कुछ जो कंडीशंस होती है दोस्तों, फैटी फूडें ज़्यादा खाते हैं, स्टार्च वाला खाना ज़्यादा खाते हैं, या कुछ चीज़ें जो है जैसे आलू है, गोभी है, ये मटर है, इस तरीके की जो चीज़ें खाने से भी गैसें गैस फॉर्मेशन ज़्यादा होता है, तो भी, या इंटेंसली अगर आप गैस को अंदर लेने की कोशिश करते हैं तो भी आपको डकारें आना स्टार्ट हो जाती है। ये तो दोस्तों नॉर्मल सी कंडीशंस होती है जब डकारें अपन को आती है और डकारें पास होने के बाद आपको रिलीफ भी मिलता है। लेकिन ऐसी कुछ डिजीज कंडीशंस भी होती है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा डकारें आती हैं। वो कंडीशंस हैं जीआरडी, गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज, यानी कि आपका जो एसिड है वो आमाशय से वापस नली के अंदर रिफ्लेक्स होता है, बार बार आता रहे, उसकी वजह से भी आपको दिक्कत होती है, गले में, छाती में जलन रहने लग जाती है। <clears throat> आपको बार बार डकारें आती हैं, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनती है, आपको इसोफेजाइटिस होने लग जाता है, जो नली है भोजन की वो सूजन आने लग जाती है। ऐसे केसेज के अंदर भी दोस्तों आपको डकारें बहुत आती हैं। इसके अलावा जो दोस्तों होता है कि आपका आमाशय का जो मांसपेशियां होती है उनके अंदर किसी भी कारण की वजह से वो वर्क नहीं कर पाती हैं तो भी आपकी गैस फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होने लग जाती है, वो बार बार डकारों के रूप में पास होती है। इसके अलावा कुछ मेडिसिन होती हैं वो भी आपको डकोर डकार के लिए प्रमोट करती है, belching के लिए प्रमोट करती हैं। इसके अलावा हेलिकोबैक्टर पाइलोरी काफ़ी तरीके का स्टोमक का एक काफ़ी लोगों में इन्फेक्शन देखने को मिलता है, वो भी गैस फॉर्मेशन ज़्यादा करता है, उस वजह से आपको डकारें बार बार आती है। इसके अलावा आप मान सकते हैं कि कुछ जो एलर्जी कंडीशंस होती है जैसे सीलियक डिजीज़ है या कुछ फूड एलर्जी है वो आपको दिक्कत करती है तो उनके अंदर भी दिक्कत होती है। या जो इम्यूनो कंप्रोमाइज पेशेंट्स होते हैं जिनका डाइजेशन बहुत पुअर होता है, स्लो होता है, जिनका लीवर अच्छी तरीके से वर्क नहीं करता है या इंटेस्टाइन के अंदर जिनको प्रॉब्लम्स रहती हैं उनके अंदर भी ये चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलती हैं। कुछ मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स होते हैं उनके अंदर भी ये कंडीशंस ज़्यादा होती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये किसके कॉमन कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं। डकार आती है आपको एकदम से आती है, ठीक है, लेकिन वो बार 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 रिफ्लेक्स होके आ रही है तो आपका हो सकता है आपको इसोफेजियल स्ट्रिक्चर हो, आपको इसोफेजाइटिस हो, आपको गैस्ट्राइटिस हो, आपको गैस्ट्रिक कहीं ना कहीं अल्सर हो, ये कंडीशंस भी आपके साथ हो सकती है। इसके साथ में आपको छाती में दर्द है, तेज जलन है, बार बार कई बार बहुत ज़्यादा eructation आती है तो छाती में जलन रहने लग जाती है, वो आपको वोमिट करने की इच्छा करती है, आप इतने ज़्यादा परेशान होते हैं कि सो भी नहीं पाते हैं, ऐसी कंडीशंस भी इनके साथ डेवलप होती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि नॉर्मल कंडीशन के अंदर किसको कैसे मैनेज किया जाए। अभी मैंने आपको कारणों पे चर्चा की, कारण का चर्चा करने का यही उद्देश्य रहता है कि आप उन चीज़ों को पहचानें कि आपके अंदर जो eructation या डकारें आ रही है वो इसका कारण क्या है, आप क्या ज़्यादा खाने में इस्तेमाल करते हैं, किस तरीके की आपकी हैबिट्स हैं, उनको अगर आप इंप्रूव करते हैं, खान पान में चेंजेस करते हैं, आपका खाने का तरीका चेंज करते हैं, थोड़ा थोड़ा बार बार खाना खाते हैं या कार्बोनेटेड ड्रिंक्स जो है वो यूज़ ज़्यादा नहीं करते हैं या जो गैस बनाने वाला खाना वो यूज़ नहीं करते हैं, फिजिकल एक्टिविटी करते हैं, अच्छी नींद लेते हैं, आपके अंदर अगर स्ट्रेस नहीं है तो काफ़ी हद तक ये चीज़ें कंट्रोल रहती है। फिर भी अगर कंट्रोल नहीं रहती है तो होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही अच्छा वर्क करती है इन कंडीशंस के लिए। सबसे जो खास मेडिसिन है दोस्तों eructation के लिए या belching या burping के लिए जो यूज की जाती है, टॉप लीडिंग मेडिसिन है कार्बोवेज। कार्बोवेज 30 पावर की पाँच बूंद एक कप पानी में दिन में तीन से चार बार इस्तेमाल की जा सकती है उन केसेज के अंदर जहां पर आपको अपर एब्डोमेन के अंदर, नाभि के ऊपर वाला एरिया के अंदर बहुत ज़्यादा फुलाव महसूस होता है, बार बार आपको गैस पास होती है, गैस थोड़ा सा आराम देती है, पूरी तरीके से रिलीफ नहीं दे पाती है और बदबूदार एक तरह से कई बार जो गैस है वो पास होती है, उसके अंदर कार्बोवेज का बहुत ही अच्छा रोल रहता है जो इंस्टेंटली इन चीज़ों के अंदर रिलीफ देती है।
सेकेंड जो मेडिसिन है वो दोस्तों लाइकोपोडियम। आपके पेट के अंदर छोटी थोड़ा सा भी खाना खाने से पेट फूलने लग जाता है, बहुत ज़्यादा गैस बनने लग जाती है और गैस पास होती है, लेकिन आपके पेट में गुड़ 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 की आवाज़ें कंटिन्यू चलती है। खाना में आपको मीठा खाने का ज़्यादा शौक रहता है, तो उन केसेज के अंदर डकारे आने में बहुत ही बेटर वर्क करती है लाइकोपोडियम थर्टी। इसके बाद नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों चाइना। चाइना मेडिसिन उन वर्क उन लोगों के ज़्यादा वर्क करती है जिन लोगों का डाइजेशन बहुत स्लो रहता है, खाना लंबे से के घंटों घंटों पेट के अंदर पड़ा रहता है, डाइजेस्ट नहीं होता है, बहुत ज़्यादा बदबू वाली स्मेल आती है, जिनको गैस पास होने से बिल्कुल भी रिलीफ नहीं मिलता, यानी कि उनको अच्छा नहीं लगता, डकार आए तो भी उनको रिलीफ जैसा महसूस नहीं होता, उनके अंदर चाइना बहुत ही बेटर वर्क करती है। इसके बाद जो नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों argentum nitricum. Argentum nitricum thirty power की पाँच बूंद एक कप पानी में दिन में तीन से चार बार ली जा सकती है। उन केसेज के अंदर जो छोटा सा थोड़ा सा भी खाना खाने से कि पेट आपका बहुत ज़्यादा फूल जाता है, बहुत ज़्यादा गैस बनने लग जाती है, बार बार आपको पेट में कई बार छाती में जलन और दर्द भी रहने लग जाता है, उन केसेज में बेटर वर्क करती है अर्जेंटम नाइट्रिकम। इसके अलावा जो मेडिसिन है दोस्तों वो है पल्सेटिला। पल्सेटिला उन लोगों में ज़्यादा तकलीफ करती है जिन लोगों को डकारें आती हैं, साथ में जो लोग बहुत ज़्यादा फैटी चीज़ें, घी तेल की या जो चीज़ें हैं वो ज़्यादा खाते हैं, उनको वो पच नहीं पाती है, डाइजेशन पुअर होता है, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा गैसेज उनको बनती है, तो उसके अंदर यूज की जाती है पल्सेटिला थर्टी पावर। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारी मेडिसिन है, आइरिस है, रोबिनिया है, एंटीमोनियम क्रूडम है, असाफेटिडा एक मेडिसिन है, वो भी बहुत सिम्टोमेटिकली बेस पे दी जाती है, तो बहुत अच्छे रिलीफ देती है। इसके अलावा भी बहुत सारी होम्योपैथी के अंदर मेडिसिन होती है जो आपकी eructation के अंदर, eructation या belching के अंदर रिलीफ देती हैं। तो ये मेडिसिन नज़दीकी किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाती है। अलग अलग कंडीशन या सिम्टम सिमिलरिटी के बेस पे अलग अलग मेडिसिन का यूज किया जाता है। दोस्तों अगर ये मेडिसिन आपको अवेलेबल नहीं होती है तो आप या दूर दराज इलाकों में रह रह रहे हैं जिनको अवेलेबिलिटी मेडिसिन की बहुत ही मुश्किल से होती है, उनके लिए हमने एक प्लेटफॉर्म तैयार किया है। W W W dot Paras homeopathy dot com हमारी वेबसाइट है, जिसके थ्रू आप मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ मेडिसिन ऑनलाइन एड्रेस पर आप अपने मंगा सकते हैं और इसकी शिपिंग चार्जेस भी है वो एक टर्म्स एंड कंडीशन के साथ फ्री हैं, तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं या नज़दीकी मेडिकल स्टोर से भी आप ले सकते हैं। अगर आपको हमारे से परामर्श ले लेना है तो दिए गए WhatsApp नंबर के द्वारा मैसेज के थ्रू आप पेड अपॉइंटमेंट लेके कंसल्टेशन कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे आपके वीडियोज़ का notification आपको मिलता रहे। तो दोस्तों बने रहिए, आपका प्यार यूं ही हमारे साथ बना रहे। दोस्तों जय हिंद, जय होम्योपैथी।